Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे Reasoning के इंपॉर्टेंट प्रश्न जो अगले महीने GROUP - D की तैयारी कर रहे हैं। UP POLICE का एग्जाम होने वाला है, बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो ये प्रश्न बहुत काम आएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, यदि दो गुने चार गुने छः बराबर चार, नौ गुने तीन गुने सात बराबर तेरह तथा चार गुने सात गुने छः बराबर तीन हो तो नौ गुने सात गुने आठ बराबर क्या। बहुत अच्छा प्रश्न है, दिमाग खराब कर दिया आपका। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो ऐसे प्रश्नों को देखते ही उनका दिमाग खराब हो जाता है, लेकिन बिल्कुल भी दिमाग खराब मत करिएगा, पेशेंस रखिए, थोड़ा ध्यान से प्रश्न को समझिए। अच्छे प्रश्न होते हैं ये। प्रश्न कह रहा है कि दो चार और छः, यही तो है, दो चार छः कितने के बराबर भाई, चार के बराबर है। ठीक है, दो चार छः चार के बराबर है। अब यहाँ पर गुना दे रखा है, ठीक है, गुना दे रखा है। जरूरी नहीं होता Reasoning में गुना ही करें आप, अगर आप गुना करेंगे तो आंसर नहीं मिलेगा। जोड़ कीजिए, डिवाइड कीजिए, माइनस कीजिए, मल्टीप्लाई जो हो सके करिए। अब मैं ये चार को कैसे बनाऊंगा, देखिए चार को मैं कैसे बनाऊंगा। चार को देखिए, मैं पहले वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या को अगर जोड़ देता हूं, पहले वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या को अगर जोड़ूंगा तो दो और आठ कितना हो जाएगा, दो और छः आठ हो जाएगा। आठ में से मैं क्या करूं, इस बीच वाली संख्या को माइनस कर दूं चार को, तो मुझे चार बचेगा और चार मेरा दे रखा है। दूसरा क्वेश्चन है नौ तीन और सात, यही संख्या दे रखी है, नौ तीन सात, ठीक है, ये संख्या दे रखी है और कितने के बराबर, ये तेरह के बराबर। मैंने यहाँ पर क्या था, पहली और लास्ट वाली को जोड़ा, तो मैं यहाँ भी पहली और लास्ट वाली को जोड़ूंगा तो नौ और सात सोलह, कितना हो गया सोलह। मैंने यहाँ बीच वाली को माइनस किया तो यहाँ भी बीच वाली को माइनस करूंगा, मतलब तीन को माइनस करूंगा, सोलह में से तीन जाएगा तो तेरह आएगा, मुझे तेरह दे रखा है, बिल्कुल सही। लॉजिक समझ में आया, वही लॉजिक यहाँ लगा दो, चार सात और छः, चार सात छः दे रखा है, कितने के बराबर, तीन के बराबर। वही कीजिए, पहली और लास्ट वाली को जोड़िए, चार और छः दस हो जाएगा और बीच वाली संख्या को माइनस कर दो, दस में से सात जाएगा, तीन बचेगा और तीन ही दे रखा है। आंसर आ गया। अब तो कोई भी नहीं छोड़ेगा इस प्रश्न को। संख्या कौन कौन से, सात नौ और आठ, नौ सात और आठ, पहली और लास्ट को जोड़िए, नौ और आठ कितना हो जाएगा भैया, नौ और आठ हो जाएगा आपका, अगर मैं जोड़ू ये क्वेश्चन मार्क दे रखा है, नौ और आठ कितना हो जाएगा सत्रह, बीच वाली को घटा दो सात को, तो सत्रह में से सात जाएगा दस आ जाएगा और दस दे रखा पहले ही ऑप्शन में, आंसर आ गया आपका। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा कि आज के बाद इन प्रश्नों को छोड़ के आ जाए, ध्यान से करेंगे आसानी से हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी। एक श्रृंखला एक सीरीज दे रखी है, यहां पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है। नौ दस तेरह बाईस उनचास बढ़ती हुई संख्याएं आगे की तरफ, तो मैं क्या करूं, बढ़ता हुआ सॉल्व करूं। नौ से दस हुआ एक जोड़ा, दस से तेरह हुआ तीन जोड़ा, तेरह से बाईस हो गया नौ जोड़ा, बाईस से उनचास हो गया, बाईस से कितना हो रहा दोस्तों उनचास, बाईस से हो रहा उनचास, बाईस से उनचास, बाईस में कितना जोड़ा उनचास हो जाएगा, आप कहेंगे सर सत्ताईस जोड़ दो, और उनचास में फिर मैं कितना जोड़ूँ कि मुझे ये संख्या मिल जाएगी। क्लियर है, कितना जोड़ूँ कि मुझे ये संख्या मिल जाए। अब नहीं पता तो कैसे पता चलेगा, डबल डिफरेंस से पता चलेगा। एक में और तीन में, देखिए एक का मल्टीप्लाई अगर मैं तीन से करूं तो तीन होगा, और तीन का मल्टीप्लाई अगर मैं तीन से करूं नौ होगा, अगर नौ का मल्टीप्लाई मैं तीन से करूं तो सत्ताईस होगा, और सत्ताईस का मल्टीप्लाई अगर मैं तीन से करूं तो इक्यासी होगा। एक का मल्टीप्लाई तीन से किया तीन, तीन का मल्टीप्लाई तीन से किया नौ, नौ का मल्टीप्लाई तीन से किया सत्ताईस, सत्ताईस का मल्टीप्लाई तीन से किया इक्यासी। तो इसका मतलब उनचास में मैं कितना जोड़ूँ, इक्यासी जोड़ूंगा, ये संख्या मिल जाएगी। नौ में एक जोड़ूंगा दस, दस का जीरो कैरी का वन रहेगा, चार और आठ बारह, बारह में कैरी का वन जोड़ूंगा तेरह, कितना हो गया भाई एक सौ तीस हो गया। ये मेरा आंसर हो गया एक सौ तीस दे रखा डी ऑप्शन में। आई बात समझ में? फर्स्ट डिफरेंस समझ में ना आए तो सेकंड करके देखिए, सभी में क्या हो रहा है तीन का गुना, आसानी से समझ में आ गया। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताओ। उत्तर प्रदेश, आगरा, दिल्ली। भाई यहाँ पर अगर मैं इस प्रश्न में बात करूं तो उत्तर प्रदेश एक अलग राज्य है और दिल्ली एक अलग राज्य है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, ये मेरा उत्तर प्रदेश राज्य हो गया और ये मेरा दिल्ली राज्य हो गया, दोनों अलग अलग राज्य हैं, दोनों मैंने अलग अलग बना लिए। लेकिन अगर आगरा की बात करूं तो आगरा कोई राज्य है नहीं, आगरा कोई अलग से तो राज्य है नहीं, ये बात आप जानते हैं, आगरा कोई भी राज्य नहीं है अलग से। आगरा लेकिन कहां पर आता है, ये भाई उत्तर प्रदेश में आता है आगरा। आगरा उत्तर प्रदेश में आता है। अगर आपको मालूम है आगरा कहाँ पर है तो सभी को मालूम है उत्तर प्रदेश में है आगरा। आगरा में ताजमहल स्थित है, ठीक है। ताजमहल के नाम से बहुत लोग आगरा को जानते हैं और ये उत्तर प्रदेश राज्य में है। तो कहाँ पर है ये? उत्तर प्रदेश के अंदर आता है। तो उत्तर प्रदेश के मैं इसे अंदर ले लूंगा क्योंकि ये मेरा उत्तर प्रदेश राज्य हो गया, उत्तर प्रदेश के अंदर मेरा आगरा है, लेकिन दिल्ली एक अलग राज्य है। तो इस तरीके से इसका डायग्राम बनेगा। तो इस तरीके से कौन सा डायग्राम है आपको ये दिखाई दे रहा है सी ऑप्शन में, ये आपका डायग्राम दिखाई दे रहा है। बिना रे कौन सा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन वाला सही हो जाएगा। इस तरीके से बनेगा। क्लियर हुई बात, अच्छे से समझ में आ गया। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यहाँ पर चार संख्या हैं, यहाँ पर भी चार संख्या हैं, यहाँ पर भी चार संख्या हैं। यहाँ पर जो चौथी संख्या है वो हमें पता करनी है। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सी संख्या आएगी। अब देख क्वेश्चन मार्क कहाँ दे रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पर अठारह कैसे आया, यहाँ पर तेरह कैसे आया, उसी तरीके से ये क्वेश्चन मार्क वाली संख्या पता चलेगी, ठीक है। ये वाली, ये तेरह जो है मैं किन संख्याओं से बनाऊंगा, दो चार पाँच, इन तीन संख्याओं से मुझे तेरह बनाना है। अगर मैं इनको जोड़ूंगा पाँच और दो सात, सात में चार जोड़ूंगा ग्यारह, ऐसे तो तेरह नहीं बन पा रहा।
अगर मैं इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दूं ऊपर वाली संख्याओं का तो चार दूने का आठ हो जाएगा और नीचे वाली संख्या को जोड़ दूं तो आठ पाँच तेरह होता है, ऐसे तो तेरह बन गया। कैसे बना? ऊपर वाली संख्याओं को जोड़ गुना करके इसको जोड़ दिया। तो यहाँ पर भी मैं ऊपर वाली संख्या को गुना करूंगा तो तीन चौके बारह हो जाएगा और नीचे वाली को जोड़ूंगा तो अठारह हो जाएगा। भाई बिल्कुल सही, जो लॉजिक मेरा यहाँ पर लगा वही यहाँ पर लगा, तो वही यहाँ पर लगा दो। ऊपर वाली संख्या का गुना नौ चौके छत्तीस, नीचे वाली को इसको जोड़ दो तीन को, छत्तीस में तीन जोड़ेंगे भैया उनतालीस। डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। उम्मीद करूंगा प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ रहा है, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या यहाँ पर नहीं होगी। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 48 प्लस अठारह बराबर तीस तथा 27 प्लस पंद्रह बराबर बारह हो तो 55 प्लस बीस बराबर क्या? कह रहा है कि 48 प्लस अठारह बराबर तीस। आपको अच्छे से पता है कि अगर 48 में 18 को जोड़ेंगे तो क्या 30 हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं होगा। मैंने क्या बताया, प्लस दे रखा है तो जरूरी नहीं है प्लस करना है, गुना कीजिए, डिवाइड कीजिए, माइनस कीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए, कुछ भी कीजिए। अगर मैं यहाँ पर 48 में से घटा दूंगा 18 को तो मुझे 30 मिल जाएगा, जोड़ने से नहीं मिल रहा। यहाँ पर दे रखा है 27 प्लस पंद्रह बराबर कितना, बारह। मैंने यहाँ पर घटाया तो यहाँ पर भी घटाऊंगा, 27 में से घटा दूंगा 15 को तो 27 में से 15 घटाने पर 12 मुझे बिल्कुल मिलेगा। उसी तरीके से 55 प्लस बीस बराबर कितना, भैया मैंने सभी जगह घटा करके सॉल्व किया तो यहाँ पर भी घटा के सॉल्व करूँगा। कितना है दोस्तों, 55 है, 15 नहीं है 55 है। 55 में से घटाऊंगा 20 को, भाई 55 में से घटाऊंगा मैं 20 को तो कितना मिलेगा, 55 में से 20 जाएगा 35 मिल जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा 35। बी ऑप्शन बिल्कुल सही, आसानी से समझ में आ गया। भाई जोड़ने से तो कुछ भी सॉल्व नहीं हो रहा, लेकिन घटाने से सही हो रहा है, घटाने से बिल्कुल सही संख्या मिल रही है। यहाँ पर भी वही लॉजिक लगा, यहाँ पर भी, तो मैंने यहाँ पर भी लगा दिया, आंसर मेरा आ गया। क्लियर है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है थ्री इंटू थ्री का सिमेट्री है मेरा, ठीक है। प्रश्न को सॉल्व कीजिए, क्वेश्चन मार्क बीच में है तो बीच वाली संख्या यहाँ पर कैसे आई, यहाँ पर कैसे आई, उसी तरीके से यहाँ पर। तो यहाँ पर बीच वाली कैसे आई, 28 और 7 से मालूम होगा। तो मैं क्या करूं, इस 28 में इस 7 से डिवाइड कर दूं, कितनी बार जाएगा, सात चौके अट्ठाईस, चार बार जाएगा। लेकिन 4 नहीं, मुझे तो 20 चाहिए, तो 20 4 से कैसे बनेगा, अगर 4 का मल्टीप्लाई अगर 5 से कर दें तो 20 मिल जाएगा, 5 से मल्टीप्लाई। पहली संख्या में तीसरी से डिवाइड किया, जो भी आया उसमें 5 से मल्टीप्लाई। यहाँ पर वही करेंगे, पहली में तीसरी से डिवाइड, ठीक है। पहली कौन सी है, चौरासी, डिवाइड करेंगे 12 से, कितनी बार जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, सात बार। यहाँ मल्टीप्लाई 5 से किया तो यहाँ भी 5 से कर दो, सात पच्चे पैंतीस आ रहा है, और यहाँ कितना दे रखा, पैंतीस दे रखा, बिल्कुल सही। जो लॉजिक मेरा यहाँ पर लगा वही यहाँ पर लग गया, उसी को यहाँ पर लगाना है, ठीक है। पैंतालीस में क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे 9 से, नौ पच्चीस पैंतालीस, पाँच बार। यहाँ पाँच से मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ भी हुआ तो यहाँ भी पाँच से करेंगे तो पाँच पच्चे पच्चीस आ गया। पच्चीस किस ऑप्शन में, डी ऑप्शन में है। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो गया।
उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है, किसी को भी यहाँ प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।